Hello NIOS student and CBSE students, आज का वीडियो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। देखिए, ये जो न्यूज़ है आपकी जो है 3 June की है, लेकिन ये वीडियो आपको जो है 4 June को मिल पा रहा है, क्योंकि कल जो है वीडियो बनाने में प्रॉब्लम आ रही थी। तो अब जो है ये वीडियो आपको जो है कल कुछ इंपॉर्टेंट जो है मीटिंग्स हुई थी, बहुत सारे बच्चे वेट कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या जो है डिसीजन जो है आया है सीबीएसई को, क्योंकि जवाब देना था june 3 को, तो आज जो है june 4 है, तो उसके बारे में कुछ बड़ी चीज़ें निकल के आ रही हैं। देखिए, आपको प्रूफ के साथ बताएंगे। nios के स्टूडेंट्स के लिए भी ये बहुत धमाकेदार वीडियो होने वाला है। CBSE class 12th board exam live updates, SC adjourn hearing और क्राइटेरिया डिसीजन इन 2 वीक्स, यानी कि 2 वीक्स के अंदर जो है जवाब देना पड़ेगा सीबीएसई को कि आप किस तरीके से Class 12 के बच्चों के जो है मार्क्स दोगे। तो सीबीएसई ने जो है 2 आपका टाइम मांगा है। अब जो सुप्रीम कोर्ट है उसने क्या कर दिया है, एडजर्न कर दिया है हियरिंग, यानी कि अब जो डिसीजन आएगा वो लगभग 14 या 15 दिन के बाद आएगा। तो अब हम जो है आगे चलते हैं, इसमें क्या चीज़ें निकल के आई हैं। देखिए, CBSE, ICSE board, all state boards और nios बोर्ड, ये सभी बोर्ड के एग्ज़ाम कैंसिल होने वाले हैं। ये आपको इस आर्टिकल में दिख रहा है। अब nios के स्टूडेंट कह रहे हैं सर हमारा नाम नहीं है, लेकिन आपको आज प्रूफ के साथ सारी चीज़ें जो है बताई जाएंगी। तो आप देखेंगे, पहले तो हियरिंग में हम सुन लेते हैं। स्टूडेंट्स देखिए कितना ज़्यादा जो है टेंशन में है। अब जो है उनके एग्ज़ाम कैंसिल हो गए, उसके बाद इनके चेहरे पर जो है खुशी आई है। अब क्या है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो है क्या हुआ june 3 को, तो उसकी हम डिटेल बताते हैं। देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट जो है और सीबीएसई बोर्ड, उनको आपको पता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर जवाब देना था। हियरिंग स्टार्ट हुई तो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से जो एजी थे, अटॉर्नी जनरल थे, उन्होंने साफ साफ क्या कहा कि सर हमारा ये जो है हमने एग्ज़ाम कैंसिल कर दिए हैं, अब आप क्या है पिटीशन को डिस्पोज ऑफ कर दीजिए, यानी कि पिटीशन को खारिज कर दीजिए। सुप्रीम कोर्ट ने जो है जज देखिए बहुत चालाक होते हैं, तो उन्होंने साफ साफ जो है क्या बोला आपका कि आप सबसे पहले मार्किंग क्राइटेरिया के बारे में तो बताइए, मार्क्स किस बेस पे देंगे, उस पे स्टूडेंट सेटिस्फाई हैं या नहीं है। तो जब तक आप उसका जवाब नहीं देंगे हम जो है पिटीशन को डिस्पोज ऑफ नहीं करेंगे। तो ये आपके लिए बहुत बड़ी न्यूज़ है। अब क्या है, सुप्रीम कोर्ट ने सीधा बोला कि नहीं, आपको मार्क्स बेस बताने पड़ेंगे। और आईसीएसई बोर्ड जो है, जो आपका दास जो है सर, उन्होंने क्या कहा कि जो सीबीएसई और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने लगभग 4 हफ्ते का टाइम मांगा। तो सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस थे उन्होंने सीधा कहा कि भाई देखिए, आप पहले बहुत टाइम जो है वेस्ट कर चुके हैं, अब आप क्या है अपना केवल आपको जो है 2 हफ्ते का टाइम जो है मिलेगा, वो आप पहले भी बहुत टाइम वेस्ट कर चुके हो।
अब सबसे बड़ी जो बात निकल के आ रही है, आप ये देखेंगे जो ये है आपका एग्ज़ाम्स के बारे में। अब क्राइटेरिया जो है सुप्रीम कोर्ट में डिस्कस हुआ, ये आपको बता ही दिया है, दो हफ्ते के अंदर रिस्पॉन्ड देना पड़ेगा। और इसका फ़ायदा क्या है सीबीएसई और जो nios को कि इनका रिजल्ट और सब चीज़ें क्या है नॉर्मली जल्दी से होंगी। अब जो सेक्रेटरी हैं सीबीएसई के, उन्होंने क्या कहा है, we were in process of structuring the criteria, हम जो है क्या है प्रोसेस में लग चुके हैं और क्या है एक बार ये जब कंप्लीट हो जाएगा तो हम इसको क्या है बता देंगे और जो है पैनिक होने की सिचुएशन आपको नहीं है। और देखिए उत्तराखंड Class 12 के एग्ज़ाम भी कैंसिल हो गए, लगभग स्टेट बोर्ड्स के 90% एग्ज़ाम कैंसिल हो चुके हैं। अब देखिए सबसे जो बड़ी न्यूज़ आ रही है आपकी, जिस पे किसी ने ध्यान नहीं दिया, nios के स्टूडेंट्स हैं, इनमें क्या है 19 मई को जो नोटिस आया था उसके अंदर टेंथ क्लास के जो थ्योरी और प्रैक्टिकल कैंसिल कर दिए गए हैं। लेकिन उसमें एक चीज़ बड़ी बात आई थी कि जो पब्लिक एग्जामिनेशन, आप पहला पॉइंट ध्यान से पढ़िए, ये मैंने इसीलिए जो है निकाला है, public examination in theory and practical, यानी कि जो पब्लिक एग्जामिनेशन है थ्योरी और प्रैक्टिकल के, ध्यान से सुनिएगा, सीनियर सेकेंडरी यानी कि twelfth class and vocational courses, यानी कि बारहवीं क्लास और वोकेशनल क्लास के लिए जो आपका शेड्यूल्ड इन जो जून में होने हैं उनको जो है पोस्टपोन कर दिया गया, ये बात ठीक है। अब एक बात और कही थी, the NIOS is keeping close watch on situation, close यानी कि ये सिचुएशन को देख रहे हैं, जैसे सीबीएसई और कोरोना की सिचुएशन है। और ये 20 जून को क्या किया जाएगा, तो आपको डेट देखिए पता चल गई, क्योंकि 20 मई को टेंथ क्लास का डिसीजन हुआ था, 20 जून को आपका किसका डिसीजन आएगा, सीधी सी बात है 18 या 10, देखिए 10 से 20 जून के बीच में nios का 100% जो है नोटिस निकलने वाला है और यही आपके लिए जो है सबूत के साथ सबसे बड़ा प्रूफ है। The notification in this regard, और ये कह रहे हैं कि नोटिफिकेशन भी आपको 15 दिन पहले जो है एग्जामिनेशन से पहले दे दिया जाएगा, लेकिन अब सीबीएसई के एग्जाम कैंसिल हो गए। तो देखिए यही चीज़ आपको जो है मैं समझाना चाह रहा था, ये आपका nios का नोटिस है, ये सब कुछ अपने आप में कह रहा है। और एक देखिए एक और ब्रेकिंग न्यूज़ जो है nios के बच्चों के लिए, वो हमेशा कंफ्यूज रहते हैं, हमारे लिए कोई नहीं बोलता है। देखिए mamta sharma एडवोकेट जो है उन्होंने लगभग 18 घंटे पहले ट्वीट करा है, Maharashtra Uttar Pradesh class twelfth exam cancelled, यानी कि इन सब के एग्जाम कैंसिल हो गए हैं। और let's be hopeful for West Bengal, West Bengal, Karnataka, Assam, Tripura, NIOS. तो देखिए एक और हमारे लिए जो है बड़ी न्यूज़ है कि हमारी जो mamta sharma मैडम है वो nios के स्टूडेंट्स के बारे में भी उनके पास आवाज़ पहुंच चुकी है। कैंसल एग्जाम सेव लाइव्स के नाम से उन्होंने कैंपेन चला रखा है, आप इस हैशटैग को चलाइए और उनके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। mamta sharma मैडम ने एक चैनल भी बना रखा है, उस पर वो अपडेट देती रहती हैं।
तो आज आपको पता चल गया कि रियली में जो है आपके लिए जो है न्यूज़ेज चल रही हैं। आप इस नाम को देख सकते हैं। तो आज आपके लिए दो, एक तो आपको नोटिस में दिखाया, दूसरा Mamta sharma मैडम के ट्वीट में दिखाया। तो इस तरीके से जो है कि उन्होंने साफ-साफ बोला सब जगह पर क्या है यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए, सबके एग्जाम कैंसिल कर देने चाहिए, जिससे सारे स्टूडेंट्स अपने आगे के कैरियर और हायर एजुकेशन पे ध्यान दे सकें। तो अगर आपको हमारी न्यूज़ जो है इन्फॉर्मेटिव लगी हो, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सारे बच्चों में ये वीडियो वायरल कर दीजिए, क्योंकि 10 जून से लेके 20 जून के बीच में आपके लिए सुपर नोटिस आने वाला है। तो।